Pakistan नाम का जिक्र आते ही हमारे भीतर उसको लेकर तमाम नकारात्मकताएं आ जाती हैं। उन नकारात्मकताओं में प्रमुखता से जिनका जिक्र होता है उनमें आतंकवाद, भूखमरी, सेना द्वारा तख्ता पलट और धार्मिक सांप्रदायिकता वगैरह वगैरह। पर दोस्तों, हम यह कहना चाहेंगे कि लाखों नकारात्मकताएं होने के बावजूद भी किसी भी देश में कुछ सकारात्मक चीज़ें होती हैं जिसकी सराहना की जानी चाहिए। 10 दिसंबर 2014 का वह साल जब नॉर्वे में आयोजित एक कार्यक्रम में Pakistan में एक छोटी सी बच्ची को दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार प्रदान किया गया। बच्चों और युवाओं के दमन के खिलाफ और सभी को शिक्षा के अधिकार के लिए संघर्ष करने वाले भारतीय समाजसेवी Kailash Satyarthi के साथ संयुक्त रूप से उन्हें शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। पुरस्कार प्रदान करते ही सभागृह में उपस्थित सभी ने खड़े होकर तालियों की गूंज की। 17 वर्ष की आयु में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली मलाला दुनिया की सबसे कम उम्र वाली नोबेल विजयी बन गई। अब आपके मन में एक सवाल होगा कि अचानक आज हम Malala Yousafzai की बात क्यों करने लगे? तो साथियों, वह इसलिए क्योंकि नोबेल शांति पुरस्कार विजेता Malala Yousafzai ने ब्रिटेन के बर्मिंघम शहर में शादी कर ली है। 24 वर्षीय मलाला ने असर मलिक के साथ निकाह किया और अपनी शादी को अपने जीवन का एक मूल्यवान दिन बताया। पहले शादी को लेकर उनका कुछ अलग ख्याल था, इसका भी जिक्र हम इस वीडियो में करेंगे। अभिवादन स्वीकार कीजिए ट्विंकल वाधवानी का और आप देखना शुरू कर चुके हैं आर्यावर्त NEWS NETWORK। Pakistan की इस जानी मानी महिला अधिकार कार्यकर्ता को तालिबान चरमपंथियों ने 2012 में सिर में गोली मार दी थी, जिसके बाद उन्हें इलाज के लिए बर्मिंघम लाया गया और तब से वो वहीं रह रही हैं। मलाला ने अपनी शादी की जानकारी खुद ट्विटर पर दी और लिखा, असर और मैंने जीवन साथी बनने के लिए डोर बांध ली है। उन्होंने मंगलवार को बताया कि कैसे उन दोनों ने परिवार के साथ एक छोटे से समारोह में निकाह किया। मलाला ने लिखा, हम भावी जीवन यात्रा पर साथ यात्रा करने को लेकर उत्साहित हैं। आइए बताते हैं कि उनके पति असर मलिक क्या करते हैं। Malala Yousafzai क्रिकेट की बहुत बड़ी प्रशंसक है और कई बार अपने इंटरव्यू में वह इन बातों का खुलासा कर चुकी हैं। संयोग से उनके पति असर मलिक का भी क्रिकेट से बहुत करीब से नाता है। वो Pakistan क्रिकेट बोर्ड के नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर में जनरल मैनेजर हैं। असर मलिक ने लाहौर के प्रतिष्ठित एचिसन कॉलेज से डिग्री लेने के बाद लाहौर यूनिवर्सिटी से मैनेजमेंट की पढ़ाई की।
पीसीबी से जुड़ने से पहले वो पाकिस्तान सुपर लीग की टीम मुल्तान सुल्तान के साथ भी जुड़े रहे हैं। पीसीबी ने पिछले वर्ष Pakistan में क्रिकेट के विकास के लिए नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर का गठन किया था। पूर्व टेस्ट क्रिकेटर और स्पिनर नदीम खान को इसका निदेशक बनाया गया। जुलाई में फैशन पत्रिका वोग को एक इंटरव्यू में मलाला ने कहा था, मुझे यह बात समझ में नहीं आती कि लोग शादी क्यों करते हैं। अगर आपको जीवन साथी चाहिए तो आप शादी के कागज़ों पर दस्तखत क्यों करते हैं? यह एक पार्टनरशिप क्यों नहीं हो सकती? उन्होंने कहा, मेरी माँ कहती है भूल कर भी ऐसा मत करो, तुम्हें शादी करनी है, शादी एक सुंदर चीज़ है। जब इतनी बातें हो चुकी हैं तो आइए Malala Yousafzai के पास्ट के बारे में कुछ और जान लेते हैं। Malala Yousafzai पर तालिबान ने Pakistan के खैबर पख्तूनख्वा प्रांत के स्वात में 9 अक्टूबर 2012 को जानलेवा हमला किया था। मलाला तब 15 साल की थी और लड़कियों को शिक्षा का अधिकार दिए जाने को लेकर मुखर होकर आवाज़ उठाती थी। तालिबान चरमपंथी इससे नाराज़ थे और एक दिन एक चरमपंथी उनके स्कूल में बस में आया और ताबड़तोड़ गोलियां चलाना शुरू कर दी, जिसमें मलाला और उनके दो दोस्त घायल हो गए। Pakistan में एक छोटे ऑपरेशन के बाद मलाला को 2012 में आगे के उपचार के लिए ब्रिटेन भेजा गया। इसके बाद मलाला को इंग्लैंड में इलाज के लिए भेजा गया और ठीक होने के बाद वो शिक्षा के लिए वहीं रहती हैं। मलाला बर्मिंघम को अपना दूसरा घर बताती हैं। 2014 में 17 साल की उम्र में मलाला ने नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त किया। वह दुनिया में अब तक की सबसे कम उम्र की नोबेल पुरस्कार विजेता है। मलाला ने पिछले साल 2020 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से दर्शन शास्त्र, राजनीति और अर्थशास्त्र में डिग्री हासिल की। डिग्री हासिल करने के बाद से मलाला अफगान शरणार्थियों को और उनको बेहतर मदद देने के लिए मांग करती रही। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त अपनी दोस्त ट्विंकल को। Bye bye.